Maa Ki Baatein, स्वामी अरूपानन्द से वार्तालाप। माँ, एक दिन ब्राह्मणी ने ठाकुर को माला आदि से चैतन्य देव की भांति सजाया था। तब ठाकुर को एक प्रकार की भावावस्था हुई थी। ब्राह्मणी माता ने मुझे बुलवाया। जाते ही ठाकुर ने मुझसे पूछा, क्यों, कैसा हुआ है? मैंने कहा, अच्छा हुआ है। ऐसा किसी तरह बोलकर मैं प्रणाम करके तुरंत चली आई। भावावेश देखकर मुझे डर लगा था। इसके बाद मैं फिर जयराम बाटी लौट आई। बहुत से लोगों से तरह तरह की बातें सुनती कि वे पागल हो गए हैं, उन्माद अवस्था में हैं, नंगे घूमते रहते हैं आदि। तब कोई भी उनका भाव समझ नहीं पाता था। मैंने मन में सोचा कि जब सभी ऐसा कहते हैं तो एक बार जाकर देख आऊँ कि वे कैसे हैं। उस समय किसी पर्व के अवसर पर हमारे गांव की स्त्रियां गंगा स्नान के लिए कलकत्ता जा रही थीं। मैंने एक से कहा, मैं उन्हें देखने दक्षिणेश्वर जाऊंगी कि वे कैसे हैं। उसने पिताजी से जाकर सब कहा। मैं तो पिताजी से लज्जा और डर के कारण कुछ बोल नहीं पाई। पिताजी ने कहा, वहाँ जाएगी, अच्छा तो है। वे हम लोगों के साथ आए। रास्ते में मुझे बुखार हो आया, जोर का बुखार, कोई होश न रहा। रात में सपने में देखती हूँ कि एक अत्यंत काली लड़की मेरे बिस्तर के पास बैठी और मेरे सिर पर हाथ फेर रही है। उसने कहा, मैं दक्षिणेश्वर से आ रही हूँ। मैंने कहा, मैं भी उनके पास जाऊंगी, तुम हमारी क्या लगती हो? उसने कहा, मैं तुम्हारी बहन हूँ, डर की कोई बात नहीं है, तुम ठीक हो जाओगी। दूसरे दिन ही बुखार छूट गया। पिताजी ने पालकी का प्रबंध कर दिया। हम लोग रात को नौ बजे दक्षिणेश्वर पहुँचे। मैं सीधे ठाकुर के कमरे में ही जा पहुँची। ये लोग नौबत खाने में, जहाँ ठाकुर की माँ थी, वहाँ गए। ठाकुर ने मुझे देखकर कहा, तुम आई हो, अच्छा किया। किसी से फिर कहा, अरे चटाई बिछा दो। कमरे में ही चटाई बिछा दी गई। ठाकुर बोले, अब क्या मेरा सेजो बाबू है? मेरा दाहिना हाथ ही टूट गया। कई महीने पहले मथुर बाबू की मृत्यु हो गई थी। अक्षय अर्थात ठाकुर का भतीजा भी उसके कुछ महीने पहले चल बसा था। मैं, मथुर बाबू तब नहीं थे? माँ, नहीं, कई महीने, सात आठ महीने पहले उनकी मृत्यु हो चुकी थी। मथुर बाबू के रहते क्या मुझे उस तंग कमरे में रहना पड़ता? शौच जाने की कितनी तकलीफ। वे तो अट्टालिका में रखते। मैंने नौबत खाने में जाना चाहा। ठाकुर ने कहा, न न, वहाँ डॉक्टर को दिखाने में असुविधा होगी, तुम इसी कमरे में रहो। हम लोग उनके कमरे में ही सोए। साथ ही एक लड़की मेरे पास सोई। हृदय ने दो तीन पायली मुरमुरा ला दिया। तब तक सबका खाना खत्म हो चुका था। दूसरे दिन मुझे डॉक्टर को दिखाया गया। कुछ दिन बाद बुखार छूट जाने पर मैं नौबत खाने में चली आई। तब मेरी सास कोठी को छोड़ नौबत खाने में आ गई थी। कोठी का एक कमरा उन्हें दिया गया था। अक्षय की मृत्यु उनके उसी कमरे में हुई थी। उसकी मृत्यु के बाद माताजी ने कोठी को त्याग दिया। उन्होंने कहा, अब मैं वहाँ नहीं रहूँगी, इसी नौबत खाने में रहूँगी, गंगा की ओर मुंह करके रहूँगी। मुझे कोठी की और कोई आवश्यकता नहीं। दक्षिणेश्वर में डेढ़ महीने रहने के बाद ही ठाकुर ने षोडशी पूजा की। मैंने तब सोलहवें साल में पैर रखा था। रात को करीब नौ बजे उन्होंने मुझे अपने कमरे में बुलवाया। पूजा की सारी व्यवस्था की गई थी। भांजे ने सारी व्यवस्था की थी। ठाकुर ने मुझसे बैठने को कहा। मैं उनके आसन के उत्तरी भाग में, जहाँ गंगाजल का मटका था, पश्चिम की ओर मुंह करके बैठी। ठाकुर पश्चिमी दरवाजे के पास पूर्व की ओर मुंह करके बैठे। दरवाजे सब बंद थे। मेरे दाहिनी ओर पूजा की सब सामग्री थी। मैं, पूजा के समय उन्होंने क्या किया? माँ, मैं कुछ देर बाद ही बेहोश हो गई। पूजा के बीच क्या हुआ कुछ जान नहीं पाई। मैं, चेतना आने पर तुमने क्या किया? माँ, मैंने मन ही मन प्रणाम किया और चली आई। मैं, काली पूजा की रात थी, वहाँ इतने लोग रहे होंगे, पर किसी को इस पूजा की खबर नहीं लगी। माँ, दरवाजे सब बंद जो थे। काली बाड़ी में गाना बजाना शोरगुल हो रहा था, सभी उसी में मशगूल थे। फिर उनके साथ और लोगों का संपर्क भी भला कितना था, केवल दर्शन स्पर्शन को छोड़ और कुछ नहीं। मैं, पूजा के समय और कोई था? माँ, दीन नाम का लड़का था, जो रिश्ते में जेठ का लड़का होता है। वहाँ मुकुंदपुर के ज्ञाति का लड़का था।
ठाकुर के पास रहता था। वे उसे बहुत प्यार करते। वही फूल, बेलपत्ते आदि लाकर देने लगा। हृदय ने सारी व्यवस्था कर दी थी। पूजा के समय और कोई नहीं था। अकेले केवल वे ही थे। पूजा के अंतिम समय में हृदय पहुँचा था। रामबाबू ने अपनी पुस्तक में लिखा है कि जयराम बाटी में षोडशी पूजा हुई थी। हमारे गांव में वैसे भी मुश्किल है, वैसे ही बोलते रहते हैं, किसको लड़की दे दी, एक पगले उन्माद को। और फिर स्त्री जात की पूजा करने की बात सुन वे क्या न बोलेंगे। इसके बाद दक्षिणेश्वर में प्रायः एक वर्ष तक रही। वर्ष के अंत में बीमार पड़ने पर फिर गांव को आई। शंभुनाथ मल्लिक ने डॉक्टर प्रसाद बाबू से दक्षिणेश्वर में मेरी चिकित्सा करवाई थी। मैं, ठाकुर की माँ के देहत्याग के समय क्या तुम दक्षिणेश्वर में थी? माँ, नहीं, मैं जयराम बाटी में थी। तब मैं बीमार थी। दक्षिणेश्वर में एक साल भुगत कर गांव आई थी। बदनगंज के बाजार में शिव मंदिर में मैंने प्लीहा की बीमारी के लिए दाग लगवाया था। मेरे दो या तीन बार दक्षिणेश्वर आने के पश्चात कप्तान अर्थात विश्वनाथ उपाध्याय ने साल की लकड़ी दी, जिससे शंभू बाबू ने जहाँ अभी रामलाल का मकान है उसके पास मेरे लिए एक घर बनवाया। गंगा के ज्वार में एक लट्ठा पानी में बह गया था। हृदय आकर भला बुरा कहने लगा, तुम्हारा भाग्य खोटा है इत्यादि। इस पर कप्तान ने कहा, जो भी लकड़ी लगेगी मैं दूंगा। उस घर में मैं कुछ दिन रही। बरसात में एक दिन ठाकुर वहां गए। रात में ऐसी वर्षा हुई कि ठाकुर लौट नहीं पाए। वही खा पी कर सो रहे। मुझसे मजाक में कहने लगे, काली मंदिर के पुजारी जैसे रात में घर जाते हैं, मैं भी वैसे ही आया हूँ। बाद में काशी की एक वृद्धा महिला मुझे वहां से बुलाकर नौबत खाने में ले आई। तब ठाकुर बीमार थे। उनकी सेवा में कष्ट हो रहा था। बार बार शौच को जाने के कारण मलद्वार सूज गया था। मैं आकर सेवा में लग गई।